वेल्कम टू मैं चैनल माइक्रोपालोची विद उडिया खान तो आज कर जो हमारे लेक्चर होगा वो होगा ऐसेक्चुल रेप्रोडक्शन और सेक्चुल रेप्रोडक्शन के बारे में बट यह सम्हाओ जो है जेन्रेकरी कॉंबिनेशन की इंफर्मेशन भी दे गए एसेक्च्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट यानिकर DNA है ठीक है तो यहाँ पर जो है यह क्या करता है अपने आपको इस तरह से दो मेंantics डाइड कर लेता है धीक है धो में मत्यूइड होगा तो इस में जो इसका आदा मटेरियल है वो एक सेल में चले जाता है और आदा माटली जाता है ठीक है तो इस तरह से ये दो cells बन जाते हैं अलग-अलग ठीक है तो और इस process को हम क्या कहते है binary fusion कहते है sometime binary fusion जो है वो 28 और 30 minutes में 28-30 minutes में जो है ये complete हो जाता है process तो मक्सद ये है कहने का कि इसमें जो है कोई conjugation, transaction, transformation नहीं होता नप plasmid क्या कोई काम होता है directly देखे cell, cell दो में divide हुआ, nucleus भी और genetic material भी फिर ये दोनो अलाइदा हो गए तो जादा तर ये जो binary fusion देखा जाता है इसके example भी मैंने दिया है इकोलाय में होता है ठीक है इसके बाद बात कर लेते हैं conidia formation, conidia formation में क्या होता है ये जादा तर जो है filamentous bacteria में होती है तो इसमें क्या होता है ये जैसी bacteria का cell है और ये इसका genetic material है और nucleus है ठीक है तो इसका ये जो है sport like आप इसका bird देख रहे है ठीक है conidia निकलावा सुरी तो ये flamantic bacteria है इस conidia है तो यहाँ पर क्या होता है ये अपने आपको खुदी एक से दो में और दो से तीन में divide कर रहे है तो ये conidia की form में जो है एक transfer septa की form में जो है इसकी formation हो रही है multiplication हो ठीक है और ये जो conidia है वो ज्यादा तर किसमें होता है steptomyces में ज्यादा तर इसकी जो example है paramentis bacteria कि steptomyces यहाँ पर मैंने लिखिया ठीक है इसके बाद process आता है budding बर्डिंग का यह देखें आप यह भी bacterial cell है और यह देखें यह bird की form नजर आ रही है आपको उपर से जो निकली भी है तो यह bird की form में जो है अपनी sexual reproduction करवाते हैं यह नीकलेगा फिर इसे एक cell बनेगा फिर वो उसके ऊपर बछ निकलेगा फिर उससे दूसरा सेल बनेगा तो इस तरह की है जो है budding होती है और इसकी sexual reproduction होती है तो यह कौन से बक्टिरिया में होती है रोडो-mikrobium बक्टिरिया में यह इसका example दिया बाए मेंने ठीक है अब यह यह जो तीनों प्रोसेस है, बाइनरी फ्रीजन, कॉलिडी फॉर्मिशन और बडिंग, यह तीनों ज्यादा तर जो है, फेवरेबल कंडीशन जब बैक्टिरिया को मिलती है, तो तब यह होती है, ठीक है, एसेक्टियल रिप्रोडक्शन, और जब यह एन फेवरेबल कंडीशन और यह जो आपको अंदर नजर आ रहा है, इनर मेंब्रेनेस, और यह उंदर वाला कौर है, अब कौर में क्या कया होगा, DNA होगा, राइबोजोम होगा, TRN होगा, एंजाइम्स और इसी तरह के सारे जो है, ए और्गनल्स मोझूद होगे, इस कोर के अंदर, बैक्टिरिया के तो होता किया है इसमें यह जो है यह जो एग्जोगोटारिया में सब्सक्रास हरा है इसके जोब इसके सब्सक्राइज वाला इसsk और आर्मया लग कोटी ढंग बपता है एक जनरेशन से दूसरे में ठांसफर है तो इस की यह एLove प्रकान काफके depth में जाई उसके इस वगारे अन्दर सीपह सीकति इस रहे token the order formation होती है तो इसको इसको मैं। होती हो जाता है। तो कि 4 step में ओगा होगा है अगर फिर इसकी outgrowth होगी थिरू जब इसको y yes आप देखें स्कोरार के कंडिश्न की बात बताई कि इस आध से होगा ॹए अब जैसे ही फैवलेबर कंडिशन होगी तो फिर एक से दो में डिवाइड हो जाएगा इन प्रोसेस के तुरू एक्टिविशन इनिशेशन उसके बाद आउट ग्रोथ और इसकी हम जायता जो एक्जेम्पल होती हैं इंडरस्पोर की क्लोस्डेरियम के जितनी भी स्पेशिय लिए स्टेच में रहता है फिर जैसी इसको इस陽 को वाड़ वी कंडिशन मिलती है वो ग्रोथ छाता है तो इसलिए हम इसको राक्रों स्टेच्चर किया जाक क्ल और गाया फिन विए और स्वह स्टीय के विशाज़ेशन होती है फिर ज़्यों सेच्वाशिक शहाधा में जो है जब हम देखते हैं तो इसमें तीन Τरह के प्रोस्य आते है इन तीन ओ के थुछ है इसकी सथल्री पॉड़क्शन होती है चेले मैं जो है अपने ख्टोलल रिपॉड़क्शन का लेक्टर आपको अपने दूसरी वीडियो डिहुटे तो आप प्लीज मुझसे कोशिन कर सकते हैं and thanks for watching if you like my video so please like, share and subscribe my channel Allah Hafiz thanks for watching